तो देखो बच्चों, पहला चैप्टर रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण। रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में हमने नाइन्थ क्लास में कुछ पढ़ा था कि जब भी कोई रासायनिक परिवर्तन होता है तो रासायनिक परिवर्तन के दौरान कुछ नियम हैं जिनको हमने पढ़ा था, जैसे द्रव्यमान संरक्षता का नियम और स्थिर अनुपात का नियम, ये हमने तीसरे चैप्टर में शायद पढ़ा, तीसरे चैप्टर में, हाँ। तो तीसरे चैप्टर में वो रासायनिक अभिक्रियाओं के आ, हमने सिद्धांत पढ़े थे कि जब भी कोई रासायनिक अभिक्रिया या रासायनिक परिवर्तन होता है तो द्रव्यमान जो है वो संरक्षित रहता है। दूसरा, हमने आठवीं में विभिन्न प्रकार की रासायनिक और भौतिक अभिक्रियाओं के बारे में पढ़ा था कि भौतिक परिवर्तन होते हैं, रासायनिक परिवर्तन होते हैं। भौतिक परिवर्तन जब होता है तो जैसे मैंने कागज़ को फाड़ दिया या लकड़ी को काट कर उसका कुछ और बना दिया, कुर्सी बना दी, टेबल बना दिया, तो वो है भौतिक परिवर्तन। मतलब वो जो लकड़ी है वो लकड़ी का स्वरूप तो लकड़ी ही रहेगा, ठीक है, उससे डिज़ाइन कुछ और बन गया है, टेबल बना दिया है हमने या कुर्सी बना दी है, तो वो है भौतिक परिवर्तन। कागज़ को फाड़ दिया, छोटा कर दिया, तो ये भी है भौतिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन क्या है? जब कोई रासायनिक परिवर्तन होगा तो एक नया पदार्थ बनेगा। जैसे लोहे को लग गया जंग, तो लोहे को जब जंग लगा तो वो जंग जो है वो एक नया पदार्थ है। कैसे पता चलेगा? ये जो नया पदार्थ होता है इसकी जो क्वालिटीज़ हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होंगी, ठीक है, इस इसके जो गुण धर्म हैं वो अलग होंगे मुख्य पदार्थ से। जैसे लोहा है, लोहे से आप कई चीज़ें तैयार बना सकते हैं। लोहा जो है, लोहे को चुंबक अपनी ओर आकर्षित करता है, लेकिन लोहे से जो बना है जंग, वो रासायनिक परिवर्तन से बना है, क्योंकि जंग लोहा नहीं है, वो एक नया पदार्थ है, उसको उसके गुण भी अलग हैं, उसको जो चुंबक है वो अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर सकता। हाइड्रोजन एक गैस है, ऑक्सीजन एक गैस है, जब दोनों मिलते हैं तो वाटर बन जाता है। तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस के बीच जब कोई रासायनिक परिवर्तन हुआ, अभिक्रिया हुई, तो जल बन गया। अब जल के गुण और हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस के गुण अलग-अलग हैं। देखो, हाइड्रोजन एक गैस है, ऑक्सीजन एक गैस है और वाटर जो है वो द्रव है। दूसरा, हाइड्रोजन जो है वो जलने में मदद करती है, ऑक्सीजन जलने के लिए ज़रूरी है, लेकिन जल जलने के लिए ज़रूरी नहीं है, वो तो उल्टा काम करता है, वो जले हुए पदार्थ को बुझा देता है, ठीक है। इसके अलावा जब हम किसी चीज़ को जलाते हैं तो वो राख बन गई, जब कोई चीज़ जल गई तो वो राख बन गई। तो अब लकड़ी को जलाया, राख बन गई, राख के गुण अलग हैं, लकड़ी के गुण अलग थे। तो कोई भी चीज़ जब जलती है तो रासायनिक परिवर्तन होता है, तो यानी जलने में भी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। तो ये हमने आठवीं में पढ़ा था भौतिक और रासायनिक परिवर्तनों के बारे में। अभी आप मुझे लिखकर देंगे कि कौन-कौन से रासायनिक परिवर्तन आपने आसपास होते हुए देखे हैं, ये अभी आप मुझे लिखकर भेजो।
तो देखो बच्चों, कुछ आप लोगों ने मुझे लिख कर भेजे हैं, कुछ यहाँ पर देखो दिए हुए हैं। ये है, गर्मियों में कमरे के ताप पर दूध को खुला छोड़ने पर दही बन जाता है। ये एक रासायनिक परिवर्तन है। दही के गुण अलग हैं, दूध के गुण अलग हैं। लोहे का तवा, कील वगैरह, ये आर्द्र वायुमंडल में इनमें जंग लग जाता है। अंगूर का किण्वन हो गया, अंगूर या कोई भी खाद्य पदार्थ है, जब वो उसमें किण्वन हुआ तो एक नया पदार्थ अल्कोहल बन जाता है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन जाती है। भोजन को पकाने पर भी उसे हम कहते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया हुई है, क्योंकि पके हुए भोजन के गुण कुछ अलग हैं और जो भोजन कच्चा है वो कुछ अलग है। उनमें कुछ पकाने पर कुछ परिवर्तन हो जाते हैं, मतलब उसको भी हम जला ही रहे हैं। तो जब मैंने कहा कि जलना एक रासायनिक परिवर्तन है, इसलिए भोजन को पकाना भी एक रासायनिक परिवर्तन है। हमारे शरीर में भोजन पच गया तो क्या हुआ? भोजन पचने का मतलब है भोजन के जो अवयव हैं, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, खनिज लवण, ये हम अलग हो गए और हमारे रक्त में अवशोषित हो गए और जो वेस्ट था वो शरीर से बाहर चला जाएगा। तो भोजन का पचना भी एक रासायनिक अभिक्रिया है। जब हम सांस लेते हैं ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है, और कैसे है इसको हम थोड़ा डिटेल में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा एक क्रियाकलाप है जलने की, की ही प्रक्रिया हम कर रहे हैं, जिसमें हमने मैग्नीशियम रिबन को जलाने का प्रयास किया है। और ये जो मैग्नीशियम रिबन है इसको जलाने से पहले याद रखें, ये जो रिबन है ये एक धातु, मैग्नीशियम एक धातु होती है, और इस धातु को जलाने से पहले हम साफ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें एक जंग लगने की प्रक्रिया की तरह ही एक प्रक्रिया होती है। जब हमारा ये जो रिबन है, ये रिबन, ये मान लो ये मैग्नीशियम रिबन है, इस मैग्नीशियम रिबन पर देखो, इस जो मैग्नीशियम रिबन है, इस मैग्नीशियम रिबन पर क्या होगा, एक परत चढ़ेगी, ऑक्सी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेगी ये, और इस पर एक परत चढ़ जाएगी, ठीक है। अब ये जो परत है ये ऑक्साइड की, ऑक्सीजन के साथ संपर्क में आने पर बनी है एक परत ऊपर से सफ़ेद सफ़ेद हल्की हल्की। तो ये जो सफ़ेद, ये जो परत बन जाती है इस धातु के ऊपर, ये ऑक्साइड की परत होती है। किसकी? ऑक्साइड की, ठीक है। ये ऑक्साइड की परत क्या करती है, इस रिबन को जब हम जलाने की कोशिश करते हैं तो ये परत इसको जलने में अवरोध उत्पन्न करती है। तो हमें क्या करना है, हमें इसको साफ करना है। इसको साफ कैसे करना है, रगड़ना है किसी चीज़ से, और किससे रगड़ना है, रेगमाल आपने देखा है, रेगमाल से इसको रगड़ कर साफ करना है, ठीक है।
अब साफ करने के बाद जब हम इस रिबन को जलाएंगे, जलाने का प्रयास करेंगे तो एक बहुत ज़्यादा एक क्रियाकलाप करके मैं दिखाता हूँ इसको क्या होता है, और एक सफ़ेद सफ़ेद पाउडर बन जाएगा। और ये जो पाउडर है ये इस वॉच ग्लास में हमने लिया है और ये पाउडर जो बना ये मैग्नीशियम ऑक्साइड का पाउडर है, ठीक है। तो मैग्नीशियम धातु को जलाने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर बन गया। तो मैग्नीशियम धातु कुछ अलग है और मैग्नीशियम ऑक्साइड के गुण कुछ अलग हैं, इसलिए हम कहेंगे ये कैसा परिवर्तन है, रासायनिक। तो मैग्नीशियम रिबन को जब जलाया गया तो क्या हुआ, रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है। तो रासायनिक अभिक्रिया हुई। किसी भी चीज़ को जलाओगे रासायनिक अभिक्रिया ही होगी, तो ये याद रखना आपने, ठीक है। तो देखो बच्चों, ये है मैग्नीशियम रिबन जिसे हम जलाने का प्रयास करेंगे। बर्नर हमने लिया हुआ है, वॉच ग्लास है हमारे पास, और ये अभिक्रिया लिखी हुई है। ये टोंग है जिससे हम रिबन को पकड़ेंगे। तो यहाँ पर साफ़ है, रिबन हमने पहले साफ़ कर लिया है। ये अभिक्रिया कैसे हो रही है, मैग्नीशियम की ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया। जब भी जलती है कोई चीज़ तो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया होती है उसकी। तो मैग्नीशियम रिबन है, उसको जलाया है तो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया हो रही है और बन गया MgO, magnesium oxide इसे कहेंगे हम, ठीक है। तो और डिटेल में पढ़ते जाएंगे आगे, ठीक है, तो धीरे धीरे पता चलता जाएगा आपको। ये हम ले रहे हैं मैग्नीशियम रिबन, बहुत बड़ा है, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं क्योंकि इतना चाहिए नहीं हमें, इतना अगर काफ़ी है। इसको साइड में रखते हैं और इसको पकड़ के अभी इसको जलाते हैं। तो देखिए, ये बिल्कुल आंखों के पास नहीं करना है, आंखों पे कुछ रख लेना, ये चश्मा वगैरह लगाना होता है। ये देखिए, जब हमने इसको जलाया तो कितना ब्राइट जैसी लाइट निकली है। ये पराबैंगनी किरणें हैं, ठीक है। तो ये पराबैंगनी किरणें बहुत ब्राइट होती हैं। देखो जल गया, जलने के ये अब जो वाइट वाइट है, ये जब हम इसको डालेंगे वॉच ग्लास में तो ये तोड़ने का प्रयास करेंगे इसको। ऐसे तो नहीं लग रहा पता ना, अब इसको तोड़ेंगे तो ये पाउडर जैसा बन जाएगा ये। तो ये पाउडर कौन सा है? ये पाउडर है मैग्नीशियम ऑक्साइड का, ठीक है। ठीक। तो बच्चों ये है हमारी रासायनिक, आज का होमवर्क है रासायनिक अभिक्रिया के ऊपर। प्रश्न एक आपने करना है, रासायनिक परिवर्तन या अभिक्रिया किसे कहते हैं, उन अभिक्रियाओं के उदाहरण भी लिखने हैं कि ये रासायनिक अभिक्रियाएं हैं। दूसरा प्रश्न जो हमने सीखा मैग्नीशियम रिबन के बारे में, तो मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पहले साफ क्यों करना क्यों आवश्यक है। इसके अलावा एक और प्रश्न लिखते हैं, प्रश्न नंबर तीन है, तो ये है तीसरा प्रश्न, मैग्नीशियम की ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया के लिए समीकरण लिखना है, ये समीकरण लिखना है आपने, ठीक है, ओके। तो ये होमवर्क लिखकर आपने भेजना है जल्दी, शाम तक आप कर लो होमवर्क को आराम से, और इसको समझो भी, समझ के लिखना है, ऐसे नहीं, ठीक है, ओके।